Hello everyone, I welcome you all on abhipedia. So my name is Deepali Kakkar and मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ SSC exam के लिए हमारे important current affairs, right. So हमने जो है अपनी current affair series जो है वो स्टार्ट की हुई है, राइट। एक अगेन हमारा जो वीक है वो मिस हो गया, तो क्या है कि हमें अपने जो वीक मिस हुए हैं उसका भी कंटेंट छोड़ना नहीं है, उसके जो इम्पोर्टेंट हमारे Current Affairs हैं वो छोड़ने नहीं है। तो आज जो हमारे थर्ड एंड फोर्थ वीक के मेजर इंपॉर्टेंट Current Affairs थे उनको कवर करेंगे और जो रह गए हैं उनको हम अपने नेक्स्ट सेशन में करेंगे, राइट। सो सारे ही Current Affairs हमारे इंपॉर्टेंट हैं। ये I would say कि इन सेशंस में ना आपको ऐसे नहीं है कि आप इनमें से भी सिलेक्टिव पढ़ो, ठीक है, क्योंकि इन सेशंस में मैं ऑलरेडी आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है सिलेक्ट करके वही क्वेश्चंस लेके आई हूँ। सो इनको आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। सेशन को आपने पहले भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स किया है, तो इस बार भी लाइक एंड शेयर ज़रूर करके जाइए, right. So let us begin, ठीक है। अपना अ, जो सेशन है शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि Whatsapp Group का आपको जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको ज्वाइन करके आप abhipedia के SSC ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, अपडेटेड रह सकते हैं एग्जाम्स के रिगार्डिंग, कंटेंट के रिगार्डिंग। आपके लिए फ्री जो है एक हम पीडीएफ लेके आते हैं, मंथली पीडीएफ, उसको भी आप जो है ज़रूर, ठीक है, उसके थ्रू अपनी रिविजन कर सकते हैं। सो ज़रूर हमारा जो Whatsapp Group है उसको ज्वाइन कीजिए, राइट। एंड अब हम अपने सेशन की तरफ चलेंगे। So I have told you कि दो सेशंस हो चुके थे, आज हमारा थर्ड सेशन है। तो इस थर्ड सेशन का पहला क्वेश्चन देखते हैं, right. So which state has announced the ghol species, which state has announced the ghol species as the state fish, ठीक है। तो स्टेट फिश की बात की गई है। रिसेंटली एक, अ, जो स्टेट है, ठीक है, एक कोस्टल स्टेट ने घोल स्पीशीज जो है फिश को, ठीक है, जिसको क्या है, इसको कॉस्मेटिक्स में भी इसके जो है, अ, ऑर्गन्स को हम बोल सकते हैं, स्केल्स को यूज़ किया जाता है, राइट। तो इस स्पीशीज को एज अ स्टेट फिश जो है वो डिक्लेयर किया है कौन सी स्टेट ने, तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर वेस्ट बंगाल। क्लियर है। सो आंसर क्या होगा जी, B Gujarat, right. So Gujarat जो है, ठीक है, it, uh, nearly contributes 15 to 17% the total exports of the fish, ठीक है। सो उसमें से अब क्या किया उन्होंने, घोल को एक स्टेट, घोल स्पीशीज की फिश को क्या है, स्टेट फिश का दर्जा दे दिया है, ठीक है। इसी तरह एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जुड़ता है वो क्या होता है कि कौन सी, अ, पंजाब स्टेट का जो है एक्वेटिक एनिमल, ठीक है, पंजाब स्टेट एक ऐसी स्टेट है जिसका एक स्टेट एक्वेटिक एनिमल भी है, ठीक है। तो कौन सी है वो, इंडस रिवर डॉल्फिन। पंजाब में कौन सी जो रिवर है, अ, या हम बोल सकते हैं कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरीज, इंडस रिवर तो पंजाब में फ्लो नहीं करती है, उसके ट्रिब्यूटरीज जो है वो फ्लो करती हैं। उस ट्रिब्यूटरीज में से ब्यास में मिलती है इंडस रिवर डॉल्फिन या फिर दूसरी इंडस रिवर में मिलती है, राइट। तो इसलिए इंडस रिवर डॉल्फिन जो कि वल्नरेबल स्टेटस की है, पंजाब की स्टेट एक्वेटिक एनिमल है। इसी तरह अगर किसी और स्टेट एक्वेटिक एनिमल किसी और स्टेट का है तो उसको भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। It is a very good way to revise, right. So next question की तरफ चलते हैं अभी।
सो सेकेंड क्वेश्चन से पहले एक और चीज़ हम देख लेते हैं साथ साथ थोड़ी सी और detail. So state government of Gujarat ने क्या किया है, घोस्ट फिशेस को, ठीक है, अभी जो ग्लोबल फिशरीज की कॉन्फ्रेंस हुई थी इंडिया में, उसमें गुजरात की स्टेट फिश जो है डिक्लेयर किया था। इसको ब्लैक स्पॉटेड क्रॉकर भी बोलते हैं and it is highly valued for the swim bladder, ठीक है। मैंने बोला था कि इसको जो है कॉस्मेटिक्स में यूज़ किया जाता है, ठीक है, जो इसका स्विम ब्लैडर है उसको कॉस्मेटिक्स में यूज़ किया जाता है। ये एक डेलिकेसी तो है ही, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट फिशेज जो होती हैं, नॉन वेजिटेरियन जो होते हैं, they believe कि उनका अलग अलग फ्लेवर्स होता है। So this is also a delicacy. And Gujarat जो है एनुअल फिश एक्सपोर्ट्स के इंडिया में 70% जो है कंट्रीब्यूट करता है। ये भी एक छोटा सा फैक्ट है जो हम इस Current Affairs के थ्रू याद रखेंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, so which scarce element has been discovered in the Sutlej river. तो देखिए मैंने अभी पिछले ही क्वेश्चन में जो बात की थी इंडस की ट्रिब्यूटरीज की, ठीक है, तो पंजाब में हमारी, अ, जो इंडिया साइड अभी प्रेजेंट पंजाब है उसमें 3 ट्रिब्यूटरीज जो है वो फ्लो करती हैं, राइट, सतलुज, रावी एंड ब्यास, ठीक है। सो ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें से एक सतलुज जो है ये मेजर रिवर है पंजाब की, इसमें एक रेयर एलिमेंट है जो भी फाइंड किया गया था, ठीक है, तो वो कौन सा है, टाइटेनियम, टैंटलम, स्कैंडियम या फिर लिथियम, राइट। सो याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, टैंटलम नाम का एक रेयर एलिमेंट जो कहीं ना कहीं प्लेटिनम को भी जो है, ठीक है, अ, समटाइम्स सब्सटीट्यूट की तरह उसे यूज़ किया जाता है क्योंकि प्लेटिनम काफ़ी कॉस्टली है, ठीक है, ये भी कॉस्टली है बट इसके यूजेस जो हैं, ठीक है, प्लेटिनम से डिफरेंस है, वो हम देखते हैं कैसे। सो मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि सतलुज रिवर में जो रेयर एलिमेंट मिला है वो है टैंटलम, राइट। सो जो मिला है उसका नाम है टैंटलम। एटॉमिक नंबर कितना है, 73। अब ये डिनोट क्या करता है, count of the protons within a single atom of the element, ठीक है। सो अगर पूछ लिया जाए कि टैंटलम का जो atomic element number, atomic number है वो क्या है, 73 है, ये भी हम याद रखेंगे। आगे देखिए ग्रे कलर का होता है, मैंने बोला है कि अगर आपको टेंटलम याद रखना है इमेजरी, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं प्लेटिनम को रिजेंबल करता है। ग्रे कलर का, कंसिडरेबल वेट, काफ़ी हार्ड होता है, ठीक है, and one of the most corrosion resistant metal, corrosion resistant metal one of the, ठीक है, ये नहीं कि यही है, वन ऑफ द मोस्ट होता है, ठीक है। ऐसी लाइंस को कभी-कभी हमें कंफ्यूज नहीं करना है। उसके बाद इसका यूज़ देखते हैं, तो ये यूज़ किया जाता है electrolytic capacitors, vacuum furnace parts में, ठीक है, to make chemical process equipments, nuclear reactor, aircraft, missile part, ठीक है, सर्जिकल एप्लीकेशन जो इक्विपमेंट होते हैं उनमें भी ये यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये जो होता है completely immune to the body liquids होता है, जो हमारी बॉडी के लिक्विड्स हैं उनसे कम्प्लीटली इम्यून होता है, राइट। सो इसके हमने यूजेस भी देख लिए, कौन से रिवर में मिला है, पंजाब की सतलुज रिवर में। एटॉमिक नंबर क्या है इसका, 73। वेरी गुड, याद हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि ExoMars trace gas orbiter mission जो है किसके साथ जुड़ा हुआ है, कौन सी स्पेस एजेंसी के साथ जुड़ा हुआ है।
राइट। नासा, ईएसए, इसरो या जाक्सा, दैट इज यूएसए की नासा, यूरोपियन से, अ, जो यूरोपियन यूनियन है उसकी European space agency, ISRO India की जाक्सा ऑफ द जापान, ठीक है। सो, ये अभी न्यूज़ में क्या था, क्योंकि अभी डिस्कवर की गई है मार्स के ऊपर light through this trace orbiter, ठीक है, ट्रेस गैस ऑर्बिटर या फिर एक्सोमार्स, ठीक है। सो साइंटिस्ट ने क्या डिटेक्ट किया है, एक सॉफ्ट ग्रीन कलर का glow in the night sky of the Mars, जिसको हमारी ह्यूमन आई भी देख सकती है अगर जो नाइट स्काई है वो क्लियर ऑफ द क्लाउड्स है। So there is a possibility कि हम जो मार्स की लाइट को है देख सकते हैं, ठीक है। अब ये जो ट्रेस ऑर्बिटर है of the European space agency and Russia's Roscosmos, ठीक है, रशिया की भी जो स्पेस एजेंसीज है, इन दोनों का मिलकर ये एक कोलेबोरेटिव प्रोजेक्ट है, 2016 में लॉन्च किया गया था, जो कहीं ना कहीं मार्स के ऊपर जो गैसेज हैं, स्पेसिफिकली मीथेन गैस, ठीक है, उनको जो है, ठीक है, ट्रेस करना, उनको ढूँढने के लिए गया था, राइट। सो ऑर्बिटर कौन सा है, एक्सोमार्स ट्रेस गैस ऑर्बिटर, ठीक है। तो याद रहेगा कि अगर ट्रेस गैस ऑर्बिटर है तो किसके लिए है, मार्स के लिए। किसने लॉन्च किया, European space agency and Roscosmos, ठीक है, यूरोपियन यूनियन एंड रशियन जो है, इन दोनों का, रशियन गवर्नमेंट दोनों का क्या है, कोलेबरेटिव प्रोजेक्ट है। रिसेंटली क्या बोला गया है कि एक ऐसी लाइट प्रेजेंट है, अ, उसके ऊपर, मार्स के ऊपर, जिसको हम ह्यूमन आइज से भी देख सकते हैं। क्लियर हो गया जी, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4 है, who is the first recipient of the Manohar Parrikar Yuva scientist award, ठीक है। सो मनोहर पर्रिकर कौन थे, गोवा के सीएम थे, फॉर्मर सीएम थे। उन्हीं के नाम पर क्या है, गोवा स्टेट गवर्नमेंट ने, ठीक है, गोवा, गोवा की स्टेट गवर्नमेंट ने उन्हीं के नाम पर जो है ये जो अवार्ड है, ये साइंटिस्ट अवार्ड है, ये लॉन्च किया था। तो इसके पहले रेसिपिएंट कौन बने हैं, ठीक है, और इस अवार्ड में जो प्राइज मनी दी जाती है, it is one of the highest given in the science field award में, जो इंडिया में दी जाने वाली सबसे ज़्यादा जो प्राइज मनी है, ठीक है। तो किन को दिया गया है, doctor Madhav Raj S, P, P Veeramuthuvel, R Karidhal या फिर Kalpana Kolasthi, right. So correct answer देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट योगदान रहा था इनका इसरो के एक प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। सो आंसर है डॉक्टर माधव राज एस, ठीक है, जो अभी इसरो का मिशन गया था चंद्रयान 3, ठीक है, तो चंद्रयान 3 के अंदर जो पावर डिसेंट ट्रेजेक्टरी थी, ठीक है, एक एलिमेंट है जिसमें कि जो डिसेंट करेगा, ठीक है, वो जो उतरेगा, उस पावर डिसेंट ट्रेजेक्टरी को डिजाइन करने वाले कौन थे हमारे साइंटिस्ट डॉक्टर माधवराज एस, जिनको कौन सा अवार्ड मिला है, first recipient of the Manohar Parrikar Yuva scientist award in the 2023। कौन सी गवर्नमेंट ने दिया है ये, गोवा गवर्नमेंट ने दिया है, राइट। एंड कैश प्राइस कितना है, 5 lakh, which is currently highest cash prize in the science and the technology, ठीक है। तो उनको कैश प्राइस के साथ साइटेशन मिली है डॉक्टर माधवराज एस। क्या वर्क किया था उन्होंने, power descent trajectory of the Chandrayaan 3 जो है उसको डेवलप किया था, ठीक है। और कौन सा जो है अवार्ड कौन सी गवर्नमेंट देती है ये मनोहर पर्रिकर अवार्ड, राइट। तो मनोहर पर्रिकर युवा साइंटिस्ट अवार्ड जो है ये गोवा गवर्नमेंट देती है, इसको हम याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ क्वेश्चन है, which institution release the report title sand and dust storms a guide to the mitigation adaptation policy risk management measures in the agriculture. ये जो रिपोर्ट है, ठीक है, ये हाईलाइट करता है कि सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म जो है उनका बहुत तरह से इम्पैक्ट पड़ता है, इन्वायरमेंटली पड़ रहा है, ठीक है, इकोनॉमिकली भी पड़ रहा है, सोशली भी पड़ रहा है, ठीक है। So sand and dust storms क्या है, कैसे इनके इम्पैक्ट है, उनको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे सो that याद रहे। पहले देखते हैं ऑर्गन ये रिपोर्ट दी किसने है, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखिए कि risk management measures in the agriculture, ठीक है। सो एग्रीकल्चर किस चीज़ के साथ जुड़ा हुआ है? फूड के साथ। क्लियर, फूड के साथ जुड़ा हुआ है। तो अब देखिए कि किसकी, अ, जो ये रिपोर्ट हो सकती है, food and agriculture organisation, UNEP, United Nation Environment Programme, World Bank या फिर यूनेस्को, ठीक है। हर बार ये चीज़ हमें फॉलो नहीं करनी है, बट अगर हम किसी चीज़ को रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है, हर बार नहीं होता है कि सेम नेम वाली हो, बट काफ़ी बार हम जो उससे हेल्प ले सकते हैं। सो इस क्वेश्चन में हमें इससे हेल्प मिल रही है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जो कि कहीं ना कहीं टारगेट करती है कि जो फूड की पॉवर्टी है हर एक इंसान तक जो है वो फूड स्कार्सिटी ना रहे। उन्होंने जो है सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म का इम्पैक्ट जो है दूसरी काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर हाईलाइट किया है, ठीक है। सो देखते हैं रिपोर्ट के बारे में। टाइटल हमने देख लिया है, sand and dust storms a guide to the, uh, mitigation adaptation policy risk management measures in the agriculture. ये बोला गया है कि सिग्निफिकेंट लॉस कितना होता है कि जो हम, अ, अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को पूरा करना चाहते हैं, अकेले ये स्ट्रोम्स ही उनमें से ग्यारह जो हमारे गोल्स हैं उनको पूरा नहीं होने देंगे, ठीक है। क्योंकि क्या हो रहा है देखिए, एक तो इरोजन हो रहा है, इरोजन से क्या हो रहा है, जो फर्टाइल सॉइल है वो कहीं और पहुंच रही है, तो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी कम हो गई। अब और क्या कर रहे हैं ये, हेल्थ हजार्ड्स, ठीक है, एलर्जीज हो जाती हैं, हेल्थ हजार्ड्स भी क्रिएट कर रहे हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी कम हुई, हेल्थ हजार्ड हुए तो क्या हुआ, एक हेल्थ की कॉस्ट भी बढ़ गई, राइट। तो उसके साथ साथ क्या हो गया, हमारा इन्वायरमेंट जो है वो सस्टेनेबल नहीं रहा, ठीक है। क्लाइमेट चेंजेस आ रहे हैं क्योंकि सैंड जो डस्ट स्टॉर्म है वो बहुत बढ़ते जा रहे हैं। सिक्सटी फाइव परसेंट जो माना जाता है कि ये नेचुरल होते हैं, ठीक है, around fifteen to twenty percent due to human cause, जो हम नेचर को डिग्रेड करते हैं, राइट। सो ये जो सैंड एंड डस्ट स्टॉर्म क्या होते हैं ये भी थोड़ा सा देख लेते हैं। ये मीटियोरोलॉजिकल इवेंट्स होते हैं जिसमें पावरफुल एंड टर्बुलेंट विंड्स होती हैं जो बहुत सारे स्मॉल पार्टिकल्स को अपने साथ उड़ा के ले जाती हैं, primarily soil and the sand. Clear है? तो रिपोर्ट याद रखेंगे क्यों इंपॉर्टेंट है। बोला गया है इलेवन हमारे स्टैंडर्ड, अ, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वो अनअचीवेबल रह जाएंगे ड्यू टू this जो स्टॉर्म्स आ रहे हैं। क्लियर है? नेक्स्ट अब हम क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, exercise Mitra Shakti twenty twenty three organised between India and which country. ठीक है, सो ऑप्शन ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, ईरान या फिर बांग्लादेश। ठीक है, सो ये नवंबर में एक्सरसाइज हुई थी, नाइन्थ एडिशन जो है हुआ था पुणे इंडिया में। ठीक है, मित्र शक्ति जो एक्सरसाइज है वो इंडिया किसके साथ करता है? बांग्लादेश? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक है, आंसर है बी श्रीलंका।
ठीक है। सो श्रीलंका के साथ जो इंडिया करता है मित्र शक्ति, बांग्लादेश के साथ जो एक्सरसाइज करता है that is Sampriti exercise, जो कि अभी अक्टूबर में ही कंक्लूड की गई थी, ठीक है। तो ये दोनों ही एक्सरसाइजेस हमें याद रखनी है। सो मित्र शक्ति की बात करते हैं, जैसे कि मैंने बोला नाइन्थ एडिशन जो है रिसेंटली कंक्लूड किया था, ठीक है, comprising troops from the Maratha, जो मराठा हमारी इन्फेंट्री रेजिमेंट है वो, एंड जो श्रीलंका की कंटिंजेंट है वो, ठीक है जी। And on the Sri Lankan side, ठीक है, ये हमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान नहीं रखनी है, हमने देखना है इंडियन एयरफोर्स जो है, ठीक है, एंड श्रीलंकन एयरफोर्स के भी कुछ पर्सनल ने इसमें पार्ट लिया था, major Mitra Shakti India and Sri Lanka, ninth edition हुआ था, right. Sampriti X India and Bangladesh, clear है। ये दो एक्सरसाइजेस बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार कंफ्यूजन भी हो जाती है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये हमारा है एक और इंपॉर्टेंट रिलीज एक रिपोर्ट के ऊपर। तो रिपोर्ट है annual green house gas bulletin, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी हैं? वो गैसेस, ठीक है, जो नेचुरली भी एग्जिस्ट करती हैं, again due to the human, uh, some activities, जिसके कारण एक थर्मल लेयर बन जाती है, ऐसी गैसेस जो हीट को ट्रैप कर लेती हैं, ठीक है। नेचुरली यही गैसेस सबसे पहले ह्यूमन एग्जिस्टेंस, लाइफ की एग्जिस्टेंस का कारण बनी, बट अब क्या हो रहा है, जैसे जैसे ग्रीन हाउस गैसेस का स्तर बढ़ रहा है, ये हमारे लिए डेंजरस होता जा रहा है, क्योंकि हमारे प्लानट जो है वो हीट अप हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट गैस बुलेटिन है जो कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज को भी रिफ्लेक्ट करता है। किसने ये निकाला है, राइट, यूएनईपी, एफएओ, डब्ल्यूएमओ या फिर CPCB, right. So answer is World Meteorological Organization, ठीक है जी। वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है उनकी ये जो नाइनटीन्थ अभी क्या हुआ है, गे-, अ, nineteenth annual green house gas bulletin उन्होंने निकाला है। अब इसमें बोला गया है कि अगर 2022 में देखा जाए तो अनप्रेसिडेंटेड, मतलब कि ग्रीन हाउस गैस के लेवल्स इतने बढ़ते जा रहे हैं जो अभी हम रिकॉर्ड ब्रेकिंग हो जाएँगे। तो ग्रीन हाउस गैसेस की बात करें, C O two, methane, nitrogen oxide, right, इसमें 64% सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड है जो सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट को जनरेट करता है। उसके बाद 16% के अराउंड जो है मीथेन जो है कंट्रीब्यूट करता है in the green house gas effect, ठीक है। सो इस कारण कि अभी 2022 में रिकॉर्ड ब्रेकिंग जो है ट्रेंड देखने को मिल रहा है ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन का, उनके कारण जो इफेक्ट हो रहा है हीटिंग का, राइट, ये रिपोर्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है। वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने निकाली थी, जो कि यूनाइटेड नेशन की ही ब्रांच है, ठीक है जी। सो ये level of the most important three gases की ही जो बात, बात करता है ग्रीन हाउस गैस में carbon dioxide, methane and the nitrous oxide, ठीक है। और ये सारे रिकॉर्ड ब्रीचिंग लेवल्स पे पहुँच रहे हैं, तो हमें क्या ज़रूरत है, प्लांट्स लगाइए। सबसे सिंपल वे जो हम कर सकते हैं कि हम प्लांट्स लगा सकते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखिए, ये रिपोर्ट्स हम पढ़ तो रहे हैं, पर ये भी देखिए कि क्या हमारे लिए, क्या ये कोई एक्चुअल में डेंजर पोजेस कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, right, we are studying. So what is the benefit of the studying?
है ना, हमारी अवेयरनेस जनरेट होनी चाहिए, तो उस अवेयरनेस को थोड़ा यूज़ कीजिए, इतनी रिपोर्ट्स को पढ़ के छोड़िए मत, ठीक है। थोड़ा सा अपने आप को नेचर के टुवर्ड्स हम बोल सकते हैं, अपनी सोसाइटी के लिए, ठीक है, थोड़ा हमें जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी और प्लांट्स जो हैं उनको और से ज़्यादा से ज़्यादा क्या है आपको लगाना चाहिए, राइट। तो चलिए ये भी डिस्कस हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एट्थ क्वेश्चन है, which Indian has been shortlisted for the men's world athlete of the year award, ठीक है। तो अभी सिर्फ जो है इसमें नॉमिनेशंस की बात आई है, अभी 11-12 दिसंबर के अराउंड जो है ये रिलीज कर दिया जाएगा कि who has won the world men athlete award, ठीक है। तो कौन सा इंडियन इसमें इनलिस्ट किया गया है इस बार, एंड पहली बार, ठीक है, एक बहुत ही मेजर हिंट दे दिया मैंने, ठीक है। इन चारों ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ को तो आप जानते होंगे, बट जो मैं हिंट दे रही हूँ उससे आपको आंसर मिल जाएगा। It is the first Indian athlete to be nominated for this award, ठीक है। सो यस, गोल्डन बॉय जिनको बोला जाता है नीरज चोपड़ा, ठीक है, उनको ही नॉमिनेट किया गया है। टॉप 5 में वो पहुँच चुके हैं in the world athlete of the year award. And देखते हैं कि क्या वो ये जो world athlete of the year men's award है वो लेके आते हैं या नहीं, ठीक है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट Current Affairs है। नीरज चोपड़ा एक इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स पर्सन है, उनकी कुछ अचीवमेंट जो है हमारे लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहती है। वन ऑफ द 5 एथलीट रहे हैं, ठीक है जी। और बाकी जो एथलीट्स हैं अभी टॉप में उनके नाम मेंशन हैं, बट हम क्या देखेंगे, अगर कभी क्वेश्चन आ जाए who is the first Indian athlete, ठीक है, मेन जो है world athlete of the year के लिए नॉमिनेट हुए हैं नीरज चोपड़ा, राइट। अभी जो रिजल्ट आएगा उसको हम अपने नेक्स्ट सेशन में भी देख लेंगे दिसंबर के सेशन के अंदर कि किन को ये अवार्ड मिला है। क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 9 है, knowledge health care innovation research K H I R C T, ठीक है, is associated with which state. तो on the lines of Singapore, एक सिंगापुर में क्लस्टर हब है, ठीक है, और एक जापान में है, ठीक है। ये जो knowledge health next is innovation and research city है, ये सिंगापुर एंड जापान से जो है कहीं ना कहीं प्रभावित होकर इंडिया की एक स्टेट जो है एक ऐसी सिटी बनाना चाहती है जो हेल्थ केयर में भी आगे है, जॉब प्रोडक्शन में भी आगे है, रिसर्च में भी आगे है, इनोवेशन में भी आगे है, ठीक है। तो कौन सी वो स्टेट है? कर्नाटका, तमिलनाडु, असम, वेस्ट बंगाल। क्लियर है? सो याद रखिए आंसर है जी इसका ए, कर्नाटका। कर्नाटका बेंगलोर की विक्सिनिटी में, अ, जो बेंगलोर के आसपास जो है 60 किलोमीटर के रेडियस में ये knowledge health innovation and research city जो है इसको डेवलप करना चाहता है, राइट। सो अगर कहीं भी कंसेप्ट आ जाए कि knowledge health right innovation and research city कहाँ पे होगी, तो कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका में है। एंड ये अभी डेवलप करने की बात की जा रही है on the outskirts of the Bangalore, ठीक है। मैंने बोला है बेंगलोर की जो है 60 किलोमीटर ऑफ द रेडियस में इसको डेवलप किया जाएगा, राइट। एंड इसके लिए जो है अट्रैक्ट का एम क्या है, 40 करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे। So Bangalore is already IT hub of the India, right. So अब देखते हैं कि ये जो एक न्यू इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है, अब ये सारा इन्वेस्टमेंट इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए स्कीम्स हम क्यों देख रहे हैं कि उसका बेनिफिट क्या है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, इकोनॉमी बूस्ट होगी, right. So it is an important step for the employment generation, economic boost and कहीं ना कहीं हेल्थ केयर, क्योंकि मेडिकल इनोवेशन को भी जो है इस प्लान के अंदर जो है तह-, जो हम बोल सकते हैं पहल दी गई है, राइट। सो याद रखिए के एच आई आर सिटी जो है कर्नाटका बेंगलुरु में बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेंथ क्वेश्चन है, ठीक है, again, uh, she has not won the award, but ये एक इम्पॉर्टेंट सॉन्ग भी था, ठीक है, ये एक इम्पॉर्टेंट सॉन्ग भी था और इसमें इंडियन पीएम जो है, ठीक है, इंडियन पीएम जो है वो भी आए थे, ठीक है, और उसके साथ साथ क्या बोल सकते हैं, she is already a Grammy award winner, clear. So देख लेते हैं कि who is the singer of the abundance in millet song, ठीक है, अबंडेंस इन मिलेट्स करके एक सॉन्ग जो है जो रिप्रेजेंट करता है ईयर ऑफ द मिलेट्स 2023, जो कि कहीं ना कहीं इंडिया की जो रिक्वेस्ट पे ही जो है अनाउंस किया गया था। This is the world year of the millets 2023, ठीक है। इसमें सॉन्ग कौन सा है, अबंडेंस इन मिलेट सॉन्ग, ठीक है। एक ने-, अ, ग्रैमी नॉमिनेटेड जो सिंगर है उन्होंने गाया था, कौन है, फाल्गुनी शाह, उदित नारायण, आशा भोसले या फिर शंकर महादेवन, ठीक है। So answer is Falguni Shah, ठीक है। फाल्गुनी शाह जो है एक इंडियन अमेरिकन सिंगर हैं, ऑलरेडी वो ग्रैमी विनर हैं। इस साल इस गाने के लिए अबंडेंस इन मिलेट सॉन्ग के लिए she has been again nominated for the Grammys, ठीक है। सो ये गाना इंपॉर्टेंट हम बोल सकते हैं या फिर ये बोल सकते हैं कि इंडिया की जो पहल है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पहल ली कि मिलेट्स जो है उसको पॉपुलराइज करना है, उसको दोबारा से डाइट में इंक्लूड करना है, उसके लिए जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो इसमें फीचर करते हैं prime minister Narendra Modi. If you will see the video तो आप देखेंगे कि उसमें आपको पीएम मोदी भी दिखेंगे, राइट। तो Indian American singer Falguni Shah, उसके ह-, उनके जो हस्बैंड है गौरव शाह ने ये जो गाना गाया था and they has been nominated. Song किस चीज़ के लिए किया गया है, awareness of the super grain, right, कि मिनिमाइज कर सकते हैं हम वर्ल्ड हंगर को यूजिंग द मिलेट्स, ठीक है। सो उसकी इंपॉर्टेंस को कहीं ना कहीं अंडरलाइन करता है, राइट। सो आज के हमारे सेशन में जो है हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं, बट मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगी जो कि है abhipedia का कंप्लीट कोर्स सब्सक्रिप्शन, जिसके साथ जुड़ के आप अपने SSC के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, राइट। सो abhipedia पे जाके आपको चूज़ एग्ज़ाम करना है। देखिए, ठीक है, SSC स्टाफ सिलेक्शन का, MTS, CPO, CHSL, CGL, right, सभी एग्जाम्स के आपके पास ऑप्शन है। अगर हम सीजीएल एग्जाम में जाइए, ठीक है, आपको पास चार ऑप्शंस आ जाते हैं। सब्सक्रिप्शन है आपके पास, वीडियो कोर्सेज हैं आपके पास, टेस्ट कोर्सेज हैं, माइक्रोवर्स हैं। तो मैं आपके साथ माइक्रोवर्स की बात करती हूँ। माइक्रोवर्स आपको क्या बेनिफिट देगा, ठीक है, माइक्रोवर्स आपको बेनिफिट देगा कि आप जो टॉपिक वाइज अपनी प्रिपरेशन है, जीके, ठीक है, जनरल स्टडीज़, करंट जीके, ठीक है, कंप्यूटर जीके, टॉपिक वाइज जो है आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, राइट। सो चार स्टडी के ऑप्शंस आपको अवेलेबल हैं। आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं? आपको लगता है सिर्फ टेस्ट सीरीज रिक्वायरमेंट है तो आप सिर्फ टेस्ट सीरीज चूज़ कर सकते हैं, राइट। इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में आपको सब्सक्रिप्शन के बारे में भी बताऊंगी, तब तक आप जुड़े रहिए, ठीक है, प्रिपरेशन करते रहिए, अपनी प्रिपरेशन के साथ जुड़े रहें, अपनी प्रिपरेशन को और जो है बूस्ट करते रहिए, रिवीजन करते रहिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए and keep learning. See you in the next session. Thank you.